हलो मैं राजवन्त राओ आज आपनों के समक्ष मैं चोल सामराज जीय का इतिहास लेकर आया हूँ यह देखा जा रहा है पोस्ट कोरोना काल में कि यह आनलाइन क्लासेज बहुती ससक्त माध्यम बन चुका है इसका आर्थ यह नहीं है कि आफ लाइन का महत्त तो नहीं है प्रियविद्यार्थियों मैं आफ लाइन भी क्लास लूँगा लेकिन समय को देखते हुए मैं आज चोल सामराज जीय पर फर्स्ट फेस का वीडियो आपको अपलोड कर रहा हूँ मेरी कोशिश होगी कि मैं जो पढ़ा रहा हूँ उससे आपका पाठिकरम भी कवर हो और जो आप प्रतियोगी परिक्षाएं देते हैं वो भी इसमें कवर हो जाए जैसे टीजीटी, पीजीटी, पीसियस या सिविल सर्विसेज जो आईएस आदी कवर हो जाए ये मेरी कोश विशिश रहेगी तो आज मैं चोल सामराज्य आप लोगों को बताऊंगा चोलों का बहुत बड़ा इतिहास है इस मामले में चोल राजवनस बहुत ही विशिष्ट है और अन्य राजवनसों की तुलना में विशिष्ट है कि इसका जो पीरियड है जो कालखंड है वो बहु अतीत के वंसधर है सबसे पहले इनका उलेख अशोक के अविलेखों खासतोर से त्रयोदस शिलालेख और द्विती अस्तंबलेख में मिलता है यह तीन राज्यों के संग के रूप में इसका प्राय उलेख मिलता है अशोक के अविलेखों में भी मिला है द्विती एव मपि परचन तेशू यथा चोड़ा पाड़ा केरल सत्यपुतो अलिक सुंदर आतंब पड़ी इसमें केरल पांड्य और चोलों का उलेख अशोक्य विलेखों में प्राप्त होता है हम आगे बढ़े खारवेल के हाथी गुमफा विलेख में उसके 11 वर्स के उपलब्दियों को हम देखें तो उसमें मिलता है तीमीर दह संगहातम तीमीर दह संगहातम का अर्थ इतिहास कारून ने खास तोर से कासी प्रसाद जैसवाल ने और डीसी सरकार महोदे ने तमिल राज्य संग किया है तो तमिल राज्य संग यदि किया जाए तो फिर ये संग बनता है जिसमें चेर, पांड्य और चोल आ जाते है इसका चोल राज्यवंस का जो अन्तिम शाशक है वो राजेंद्र तृतिय है जिसका राज्य समाप्त होता है बारह सो उन्यासी इस्वी के लगभग तो इस तरह से हम देखते हैं कि तृतिय शताब्दी इस्वी पूरों से लेकर तेरहवी शताब्दी इस्वी के अन्तिम दसक तक चोलों का इतिहास जाता है यहनि पंद्रह सो वर्षों का इनका उत्थान पतन का इतिहास है इस में प्रारंब में मौरियों के बाद या खारवेल के बाद संगम इतिहास का प्रारंब होता है जो सौ से लेकर दो सो पचास इस्वी तक जाता है इस्वी तक जाता है इसके बाद इसका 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 आलखंड का एक ही शाशक का नाम महत्वपूर्ण है वो है करिकाल करिकाल एक बहुत ही महत्वपूर्ण शाशक था जिसने चेर और पांड राज्यों को सब्डूड किया हुआ था यानि उसको उन्हें आदिग्रहीत कर लिया था करिकाल जो संगम एज है उसमें तीन संगम का उलेख मिलता है प्रथम संगम की कोई पुस्तक नहीं मिलती है द्विती संगम में पट्टू-पट्टू यानि इसमें 10 collection of texts हैं एक में और दूसरे में 8 जो collection है ये तीसरे में है दूसरे संगम में एक ही गरंथ है वो तोलका पियम है बच्चों तोलका पियम एक ब्याकरण गरंथ है अक्सर आप लोगों को परिक्षाओं में पूछा जाता है कि तोलका पियम का विश्य वस्तु क्या है तो तोलका पियम एक ब्याकरण गरंथ है तीसरे संगम में ही पट्टू पट्टू और दस collection of texts और 8 collection of texts मिलता है जिसमें दस किताबें और 8 किताबों का संग्रा है पोस्ट संगम काल में दो महत्वपूर्ण कृतियां है जिसमें एक है सिल्पत दिकारम और दूसरा है मडी मेकले ये दोनों लव स्टोरी है जो चेर सासक कोलवन के समय में घटित हुई है प्रिय विद्यारतियों जो चोलों का इतिहास जाने के दो तरह के साधन है एक तो साहित्य है साहित्य से हमें बहुत कुछ चोलों के विशे में जानकारी नहीं मिलती है फिर भी जैगोंडार की कृति है कलिंगत्तु पुराण इसमें कुलोंटुंग चोल और उसकी उपलब्दियों के विशे में ज्यान होता है यहनी कुलोंटुंग की वंस परंपरा का ज्यान हमें जैगोंडार कृत्त कलिंगत्तु पुराणी में मिलता है इसके बाद सेक्किलार कृत्त पेरिय पुराण आता है पेरिय पुराण कुलोंटुंग सेकेंड के कारिकाल का है महावंस में पांड्य विजय और लंका विजय के विशय में जो लंका विजय राजेंद्र प्रत्थम ने की थी उसके विशय में जानकारी हमें महावंस बौधगरंट से मिलता है इसके अत्रिक्त सबसे अधिक जो जानकारी मिलती है वो हमें अविलेखों से मिलती है अधिकांस चोल राजाओं के अविलेख दान अविलेख है और उसमें से भी अधिकांस मंदिरों के दीवालों पर उतकीन है ये बहुत ही महत्तुपूर्ण सूचना है क्योंकि एक बार एक प्रतियोगी परिक्षा में पूछा गया था कि ये अविलेख अधिकांस तक कहां से मिलते हैं तो ये मंदिरों की दीवारों पर मिले हैं एक तु जो सबसे महत्तुपूर्ण अविलेख है वो तिरुवलंगाडू अविलेख है जो राज-राज जिसका प्रारंबिक नाम अरी मौली वर्मन था उसके समय में का अविलेख है इसमें राजेंदर पर्थम की भी उपलबदियों का उलेख थोड़ा मिलता है याँनि यह राजेंदर पर्थम के काल में भी इसे थोड़ा लिखा गया रहा होगा इसके अत्रिक्त कन्या कुमारी अविलेक बीर राजेंद्र के कारेकाल का है ये कन्या कुमारी अविलेक बहुत ही important इस्द्रिस्ट से है कि इसमें इस बात का उलेक है कि चोल शाशक उत्तर भारत से दक्षिन भारत की और आए और इसमें कहा गया है कि जो मूल पुरुस है चोलों का वह चोल नाम का ही शाशक था और वो एक हिरन के रूप में वेस बना कर एक राक्षस उत्तर से लेकर दक्षिन भागता हुआ आया उसी के पीछे पीछे चोल शाशक आया और गोदावरी के तट पर वह जो हिरन रूपी राक्षस है वो मारा गया वहीं गोदावरी के तट पर चोल शाशक ने ब्रामभरों की खोज की कोई ब्रामभर नहीं मिला तो उत्तर भारत से उन्होंने ब्रामभर मंगाया ब्रामनों को बुलाया और ब्रामनों को बुलाकर दक्षिन भारत में गोदावरी के तटवर्ती छेत्रों में बसाया एक बात और इसी में कहा गया है बहुती काव्यात्मग वर्णन है कि जो समुद्र मंथन से अम्रित निकला था वही अम्रित कावेरी के जल के रूप में प्रवाहित होती है और कावेरी का जल अम्रित के समान है विद्यार्थियों जो पुरान कारों ने सब्त सरित प्रवाहों की कलपना की उस सब्त सरित प्रवाहों में एक कावेरी का नाम भी आता है एक जो नेक्स्ट जो महत्वपूर्ण अभिलेख है वो तिरुवेंदि पूरम ये राज राज थर्ड के कारेकाल का है इसमें होई सलों के प्रतिक रितग्येता ज्यापित की गई है और खास्तों से तिरुवलंगाड अभिलेख और तिरुवेंदि पूरम में वन्सानुचरित यहीं वन्सावली का वर्णन है अब प्रतिक राजा के उपलब्जियों का वर्णन है इस तरह से चोल अभिलेख वन्सानुचरित परंपरा के अभिलेख है लेडन का दान पत्र और करेंडे राजेंद्र प्रथम के कारेकाल का है इसी तरह उरैयूर से भी अध्यामी लेखों में चोल सासकों को सूर्य यहुम चंदर से जोड़ा गया है और जोडते हुए इन्हें सूर्य वनसी और चंदर वनसी छत्त्री अब बताया गया है। इसकी अत्रिक्त पेरिप्लस इन इरिथ्रियन सी और टॉल्मी के जियोगरफी में भी चोलों का उलेख मिलता है चीनी दूत मंडल दो बार चोल साशन में आये थे एक राजाज प्रथम के कारेकाल में और दूसरा कुलोतूंग प्रथम के कारेकाल में चीनी यात्री चावु चूकुआ वो बारो सो पच्चिस इस्वी में आता है और चोल साशन प्रबंद के विशह में बहुत सारी बातें बताता है अक्सर प्रतियोगी परिक्षाओं में चीनी यात्रियों के विशह में क्रोनलोजिकल आर्डर में सवाल पूछे जाते हैं तो इसका आगमन बारो सो पच्चिस इस्वी में हुआ था जो चोलों की राजधानी है आरंब में उरैयूर थी उसके बार तंजोर की पोजीशन बहुत अच्छी है तंजोर जो कावेरी का जो डेल्टा है दक्षणी पस्चिमी छोड़न है कावेरी और समुद्र का जो डेल्टा है उस पर तंजोर बसा हुआ है समस्त चोल सामराज के खाद की आपूर्ती करने में इसी कारण तंजोर सहाइक है तंजोर को धान का कटोरा कहा जाता है तंजोर की मिट्टी बहुत ही अधिक उपजाओ थी इसके बाद राजेंद्र प्रथम के कारेकाल में उसने अपनी राजधानी गंगई कोंड चोलपुरम इनी नई राजधानी का निर्मार किया इनी प्रारम में विजयालय उरैयूर के आसपास शाशन करता था उरैयूर आधुनिक जो त्रिचना पल्ली है उसी के साथ उरैयूर का समीकरन स्थापित किया जाता है और मैंने बताया कि तंजोर कावेरी डेल्टा के दक्षणी पस्चिमी छोड़न है यहां का मिट्टी अ उप जाओ है जो संगम काल के बाद एक अंदकार युग प्रारंब होता है हमारे समझ से दक्षिन में सात्वाहनों और पल्लों की शक्ति विश्तार के साथ ही चोलों के शक्ति में कमी आई और संगम काल से यह नहीं तृतिय शताबदी से लेकर और लगभग आठवी शताबदी तक का इतिहास एक अंदकार में है और यह जो चोल थे वो पल्लों के या सात्वाहनों अथवा वाकाटकों के अधीन थे पुनह 869 इसवी में विजयालय से चोलों के इतिहास का प्रारंभ होता है विजयालय उरैयूर में पल्लों के सामन्त के रूप में शाशन कर रहा था इसकी उपादी तंजई कोंड की उपादी और परकेसरी की उपादी थी बिजयालय ततकालीन अपने पल्लों अधीपति के लिए पांडियों के साथ और चेरों के साथ के विरुद्ध अने के युद्ध किया पांडियों से बिजयालय ने तंज़ोर को छीन लिया और वहाँ पर मा दुर्गा का मंदिय स्थापित किया पांडियों से तंज़ोर को छीन कर छीना तो पल्लों की ओर से छीना और वहाँ पर मंदिय की स्थापना की बिजयाले के पश्चात आदित्य वर्मन भी पल्लोव साशक अपराजित की अधीनता स्विकार करता था सामन्त के रूप में लेकिन उसने अनेक युद्धों के द्वारा पल्लों के प्रति अपनी स्वामी भक्ती प्रकट की श्री पुरंबियम के युद्ध में उसने पांड़ों को पांड़ें को पराजित किया ये युद्ध भी पल्लों की ओर से आदित्य वर्मन प्रत्थम लड़ा था अन्तता उसने पल्लो राज अपराजित की हत्या कर दी और हत्या करने के बाद तोंड मंडलम पर आधिपत्य स्थापिक कर लिया जो तोंड मंडलम है वो चोल मंडलम है इस चोल मंडलम में तीन चार प्रांत आते हैं या चोल मंडलम पूरवी दक्षणी छोर पर समुद्र के का तटवर्ती किनारा है चोल मंडलम इसमें तमिलनाडू पांडी चेरी आंद्र और विजयवाडा का छेत्र आता है आप देखिए तो यहाँ पर जो पांड्य है फिर यहाँ पहुत पहले यह तंजोर पल्लाव का स्थान था जिसे आदित्य वर्मन ने छीना था पल्लाओं से तो यह जो इलाका है यह तमिलनाडू है यह आंद्रा है यहीं पर पांडी चेरी है यहीं तंजोर का इलाका है और यह अस्थान बिजयवारा है मैं यदि आपनों को दिखाऊं उस समय की ततकालिंग परिस्थितियां तो यह होयसलों का राज्य था यह होयसल और होयसलों की राजधानी थी हेलेविट और यहां पर जो वेंगी का राज्य था जिने हम पूर्वी चालुक्य करते हैं कहते हैं गंगों का राज्य यहां हो था यहीं पर कल्याणी के चालुक्य थे तो इस तरह से पूर्वी चोर पर वेंगी और पश्चिमी चोर पर गंग बीच में होयसल और फिर कल्याणी के चालुक्य इनसे घिरा हुआ था चोलों का साम्राज्य तो तोंड मंडलम पर यहीं चोल मंडलम पर मैंने बताया कि इसमें आंद्रप्रदेश, पांडीचेरी और तमिलनाडू, विजयवारा का छेतर आता है यह कालांतर में जब यहाँ यहनी पूर्वी तट पर फ्रेंच और पूर्तगीज आये तो इस चेतर का नाम कोरो मंडल हो गया तो इस तरह से तोंड मंडलम, चोल मंडलम और फिर यह कोरो मंडलम हो गया जिसमें तमिलनाडू, आंद्र, पांडीचेरी का छेतर आता है यह व्यापार की द्रिश्टी से और खाध्यान के द्रिश्टी से दोनों ही द्रिश्टियों से अत्येंत महत्वपूर्ण छेतर था इन्हों ने आदित्यवर्मन ने पश्चिमी गंगों को दबाया सब्द्यूड किया आदित्यवर्मन का पुत्र युवराज के रूप में अपरांत प्रथम का विवाह आदित्यवर्मन ने चेर राजकुमारी के साथ किया अब देखिए पल्लों को पराजित करके उसने पल्लों को पराजित करके उसने समस्त तंजवर का इलाका ले लिया और पांडियों को पराजित किया चेरों को उसने मुक्त रखा और चेरों से उसने वयवाहिक संबन्दों के माध्यम से आदित्य वर्मन ने चेरों के साथ मैत्री पूर्ण संबन्द रखा कावेरी के दोनों किनारों पर आदित्य वर्मन ने शिव मंदिर बनवाई के बाद यही परांतक प्रथम शाशक हुआ परांतक प्रथम शाशक हुआ उसने सिंगल और पांडियों की ओर अपना ध्यान आक्रिष्ट किया यद्यपी आधित्य वर्मन ने भी पांडियों पर आधिपत्य स्थापित किया था लेकिन वो अस्थाई सिद्ध नहीं हुआ पांड शासकों ने सिंगल से सहायता मांगी थी और इस तरह से परांतक प्रथम ने सिंगल और पांडियों की सेनाओं को बेलूर में पराजित किया बेलूर में पराजित किया और इस पराजे के उपलक्ष में उसने मधुरांतक और मधुराई कोंड की उपाद धारण की मधुरांतक और मधुराई कोंड मधुरा राजधानी थी पांडियों की राजधानी याद रखियेगा मदूरा पांडियों की राजधानी थी इसी कारण मदूरांतक या मदूराई कौन्ड की उपादी धारन की परांतक प्रथम ने इसके पश्चात वैदुम्बो और बानों को उसने पराजित किया आपको ध्यान होगा वैदूंब और बार पल्लों के बहुत ही स्वामी भक्त सामंत थे यही इन ही को लेकर अकसर पल्लों का चालुक्यों के साथ संगर्स होता था तो यहां भी जो उसने वैदूंबो और बारों पर आकरमण कर उन्हें पराजित किया था यहनी। परांतक प्रथम के काल में केरल के अतरिक्त पिननार से लेकर कुमारी अंतरीब तक का क्छेत्र, चोलों के सामराऑज्य का अंग बना है। शाशक था इसके बाद परांतक द्वितिय हुआ इसने सिंगल पर आक्रमण किया या निर्डायक नहीं हो सका और तोंड मंडलम यानि चोल मंडलम पर इसका आधिपत्य बरकरार रखा इसके बाद परांतक द्वितिय का पुत्र अरि मौली वर्मा राज राज प्रथम के नाम से 985 में तंजोर में सिंगहासना रूड होता है यह अत्यन्त महत्वा कांची साशक था राज राज के नाम से यह सिंगहासना रूड हुआ था